नमस्कार, वेलकम, बहुत स्वागत है आपका, आज आपके सामने बास्तू के अनुरूप बहुत ही अच्छा घर का प्लान लेकर आया हूँ, ये बिलकुल बास्तू के अनुरूप बना है, इस घर की बात कर लें, तो ये पस्चिम मुखी घर है, ये आपकी उत्तर दिसा है, और ये दक्छिन दिसा है और ये आपकी पस्चिन दिसा, ये वेश्ट दिसा, चलिए मैंने दिसाइँ आपको किलिर बटा दिया, अब इस की सबसे पहले लंबाई-चवडाई को हम देख लेते हैं कि लंबाई-चवडाई इसकी कितनी है, टोटल लंबाई की बात करें ति इसकी टोटल केंपस एरिया ये टोटल की मैं बात कर लूँ ति ये 60 फिट है इनकी और इसकी चवडाई जो मैं इधर बात कर लूँ ति ये लगभग जो है 38 फिट है ति ये 60 बाई 38 टोटल है अब आए ये constructed area constructed area क्या है निर्मान धीन जितना पर घर बनना है वो 45 गुना 30 है अर्थात यहां से यहां तक 45 है और ये 30 फिट में है पस्चिम मुखी घर है आईए बास्तु किस प्रकार से adjust किया गया है मैं एक एक करके जानते हैं ये घर का मुखे द्वार दिया गया है यहां पर middle में ये भी बास्तु के अनुरूप middle से middle से आपको इस तरह में लेना चाहिए लेकिन बड़ा द्वार देना है तो आप ले सकते हैं तो इसलिए यहां पर इस प्रकार से बास्तु के अनुरूप ये इनका मुखे द्वार दिया गया है campus area का ये इनके campus का area जैसे ही campus से अंदर आते है आप तो यहां पर इनके लिए कार पार्किंग दी गई ये देख लीजी बिलकुल सामने जो आप देख पा रहे हैं ये कार पार्किंग इसकी मैं लंबाई चौड़ाई बता दूँ ये 15 फिट रखी गई है और ये 9 फिट रखी गई है कोई भी यदि कार खरीदते हैं आप तो कम से कम आपको 14 फिट की जगह रखनी पढ़ती है तब गाड़ी आपकी इजी वे में लगती है और गाड़ी की चौड़ाई लगबग 5-6 फिट होती है तो यहां 9 फिट रखा गया है चुकि गाड़ी के अंदर जाने के बाद गाड़ी के डोर भी आपको ओपेन करने प 11 फिट लंबी है यह एक छोटा सा बरामदा है बैठक है कि कोई बेक्ती बाहरी आएंगे तो इसी में बैठेंगे कार पारकिंग से एक अंदर जाने का रास्ता है साथ में इस बरामदे से भी अंदर जाने का रास्ता जब आप अंदर आते हैं तो आप लॉबी में चले आते इसी lobby से सभी कुछ connect है आपको सोने के लिए हमें master bedroom चाहिए तो master bedroom जो बनाया गया ये देख लिए बिल्कुल south और waste ये आपका क्या है waste है और ये south south waste के corner नरीते वाले छेतर में मैं थोड़ा सा इसमें एक चीज़ किलियर कर देता हूँ तो आपको confusion नहीं होगा ये waste है ये south है चलिए ये नरीती कोन में master bedroom दिया गया है इसी master bedroom से attached ये जो दिया गया है ये toilet और bathroom दिया गया है इस कमरे में attached है ये जो symbol दिये गया है ये door के symbol है ये toilet bathroom attached है इसमें ये भी बास्तु के अनुरूप इस घर का केंदर यहां आ रहा है जहां lobby दिया गया है और हम जानते हैं कि south south waste की zone में हम सोचालाई का निर्मान कर सकते हैं था यहाँ पर सोचालाई bathroom का बास्तु के अनुरूप जो है डिगर toilet bathroom इनके पास है अब आएए एक common social bathroom इसी lobby में है ये जो देख पा रहे हैं ये bathroom है और ये toilet है जिसका door जो है आपको सीड़ी के नीचे से ये सीड़ी बिल्कुल दक्षिन दिसा में इस परकार से उपर चले जाएंगे और इसी सीड़ी के नीचे आप देख लेते हैं यहां जि B और T अब आएए अगनी कोन वाले छेतर में हम चलते हैं तो अगनी कोन अर्थाद साउथ इस्ट का छेतर तो ये अगनी कोन में यहां रसोई दी गई है मैं थोड़ी सी लंबाई चोड़ाई किलियर कर दू रसोई 9 फिट और 10 फिट अर्थाद 90 स्क्वेर फिट की ये रसो इस डाइनिंग एरिया मिल जाता है आप चाहे तो इस डाइनिंग एरिया में इस कॉर्नर पर एक छोटा सा पूजा घर का भी आप निर्मान कर सकते हैं ये पीछे बरामदा के रूप में यहां खुला भी दे सकते हैं आप विंडो डोर बगएरा रख सकते हैं अच्छी लिनी चाहिए यहां आप बोरिंग करा सकते हैं नेक्ष्ट जो दिया गया है उत्तर के तरफ में दूसरा बेडरूम दिया गया है आप देख रहे हैं इसका ये डोर है यहां बेडरूम से इसमें डोर है इधर से आप परवेश करेंगे रूम में ये बेडरूम की मैं साइज की बात कर लूं तो यह 12 भाई 13 का बेड रूम है हलांकि तो टोटल 17 भाई 12 है यहां से यहां तक 17 है और यहां से तक 12 है इसमें एक एटेजड है आप चाहे तो एक सवचाला बातरूम यहां एटेजड बना सकते हैं या फिर इसको ड्रेसिंग रूम के रूप में यूज ले सक होते हैं यह आपकी इक्षा पर है यह एक रिक्वार्मेंट के अनुसार हमने एक सब्सक्राइबर के लिए बनाया था उसी के भी सेमें मैं यह सारे डीटेल्स बता रहा हूं तो यह बेड रूम है इस से कनेक्ट यह जो है आपका ड्रेसिंग रूम दिया गया है तो कुल मिल आके देखें अब एक बात पता दूँ कि पार्किंग एरिया हमें देना चाहिए नौर्थ वेस्ट में थी यहां नौर्थ वेस्ट में हमने पार्किंग एरिया दिया है मुख्य द्वार हमारा वेस्ट से वेस्ट साउथ वेस्ट की और होनी चाहिए थी इसका भी यहां ध्य जान दिया गिया कि मुख्य द्वार हमारा वेस्ट के बाद पढ़ता है और वेस्ट साउथ वेस्ट जोन में ही ये आ रहा है तो कुल मिला के देखें ये बास्तु के अनुरूप बनावा बहुत ही सुन्दर प्लान है आपके पास यदि इस मेजरमेंट से मिलता जुलता यदि कोई जगा हो तो इस प्लान को छोटे बढ़े करके एड़ेस्ट किये जा सकते हैं यदि आप चाते हैं कि बास्तु के अनुरूप प्लान बनवाने के लिए तो आप हमारे वाट्सप नंबर जो डिस्क्रिप्शन में एबम थम्बनेल पर दिया गया है इस पे संपर्क कर सकत हैं निउन्तम सुल्क लेकर हमारे हाँ एक्सपर्ट के द्वारा आपको बास्तु के अनुरूप तू डैमेंशनल प्लान बना कर दिया जाएगा आज की एंक में इतना ही धन्यवाद